हेलो अब्रिवन वेलकम टो Mbbs Assist तो आज के वीडियो में जो हमारा टॉपक है वो है नीट 23 का राउंड थरी का काउंसलिंग यानि की मौप अपर राउंड के काउंसलिंग के बारे में हम बात करने वाले हैं राउंड थरी काउंसलिंग झाल के जैसा कि हम सम जानते हैं की 31 सगत से राउंड थरी के रजिस्टेशन स्टार्ट हो चुके हैं और आपकी चॉयस फिलिंग जो है वो 1 सेप्टमबर से 5 सेप्टमबर तक की जा रही है और हम सब अबेर हैं कि मौपप राउंड में इस बार लगबग 2668 गवर्मेंट एम्वीवियस सीट में आये हैं तो ऐसे में क्या है हम जो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि लगबग 3,000 से प्लस सीट आएंगी वो हमारे एक्सपेक्ट से थोड़े से यहां पर गलत चले गए हैं तो हमने जो कटोब भी एक्सपेक्ट हिया था कि लगबग 25,000 रेंक मौपप राउंड में जनरल कर्टेगरी को मिलेगा 24,800 तक लेकिन वो कंडिसेंस इसवार क्या है देखने को सायद ना मिलें राउंड थ्री में तो ऐसे में क्या है जो बच्चे स्कोर कर रहे हैं लगबग 24,500 तो उन बच्चों के लिए एक बहुत बड़ी दुबदा खड़ी हो चुकी है ये 24,500 बच्चा जनरल या OVC काटेगरी से बिलॉंग करता है तो वो इस टैम के बहुत कंफ्यूज हो चुका है कि सर हमें इस रैंक पर इस बार गवर्मेंट MBS कॉलेज मिलेगा कि नहीं मिलेगा तो आपको बता दें कि round 3 के अंदर जो expected cutoff है जनरल कैटेगरी की वो लगवग 24,000 रैंक तक ही जाने वाली है लेकिन हम आपको ये नहीं बोलेंगे कि 24,500 बच्चा अपने आपको safe ना समझे ठीक है उस बच्चे को किस round में college मिलेगा क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा उसके लिए हमें एक better option provide करा रहे हैं जो कि हमारा paid counseling का है तो इस time क्या है कई सारे बच्चे confused हो जाते हैं और जल्दवाजी में आके वो BDS बढ़ देते हैं के साथ ओके तो इसमें हम आपको बताएंगे कि किस rank तक आपको safe समझना चाहिए किस rank के बाद आपको छोड़ देना चाहिए कि counseling की नहीं करा है ठीक है तो general category के लिए क्या है बच्चे लगवग 24 से 25 जार मतलब 24 जार प्लस से आपका 25 जार rank तक के बच्चे हमारे साथ चलें आपको 99.99% 99.99% college मिलेगा ओके government MBS आपको मिलेगा और वहीं अगर आप OBC category की बात करें तो OBC category में आपके 24,200 round 3 में जाने वाला है और यहां से लेकर वही 25,000 rank तक OBC category वाले बच्चे अपने आपको safe समझें और वो 99.99% अपने आपको safe समझें 0.01% हम भी guarantee नहीं ले सकते लेकिन अगर आप हमारे साथ चलेंगे steps को follow करेंगे तो आपको 100% college मिलेगा आप बिल्कुल इस टाइम जल्दबाजी में कोई गलट decision ना ले ले लें BDS ना वढ़ दें ओके या फिर आप counseling से बाहर ना हो जाएं वहीं अगर EWS category की बात करें तो EWS category वाले बच्चे 25,500 यह expected cut-up है EWS की round 3 के लिए तो यहां से लेकर आपका लगव 26,500 वाले बच्चे अपने आपको 99.99% safe समझें और वो जल्दबाजी में कोई decision ना ले तो यह बच्चे हमारे according safe हैं और गोहीं अगर SC category की बात करें तो SC category में आपका 1,30,000 और आपका SC category के अंदर 1,48,000 रेंक अपना round 3 के अंदर आपको safe समझें और आपको हमसे एक proper guidance चाहिए proper counseling चाहिए तो उसके लिए आप हमसे paid counseling ले सकते हैं उसके लिए हम आपको कुछ numbers provide करा रहे हैं उन number पर आप contact कर सकते हैं ओके तो paid counseling के लिए paid counseling के लिए जो हमने बहुत ही genuine fees रखी है 5000 रुपीस आपको इसमें 100% guidance दिया जाएगा आपको बिलकुल पूरी तरह आपको जब तक seat नहीं मिल जादी तब तक हम आपसे connect रहेंगे ओके इसमें आप हमारे दो कॉंटेक्ट से हैं उन पर कॉंटेक्ट कर सकते हैं एक है 7851-078-249 यह मेरा नंबर है आप इसको save कर सकते हैं डॉक्टर लोकेंदर सींग नाम से वहीं दूसरे हमारे content head है और हमारे counseling को operate करते हैं टीम कॉडिनेटर डॉक्टर पंकस सर उनसे आप contact कर सकते हैं उनका जो नंबर है 79-006-25464 यह आपके डॉक्टर पंकस सर हैं इनसे भी आप contact कर सकते हैं आपको पूरी तरह से full guidance दिया जाएगा आपको बिलकुल अच्छे जब तक आपका college नहीं मिल जाता तब तक आप आपके साथ हम connect रहेंगे ओके बाकी का आप 24,000 rank पर अपने आपको एकदम save समझ सकते हैं राउंड थरीके लिए जन्नल और और ओवी सी कैटेगरी वाले ओके आगे वाले बच्चों को क्या करना है उसके लिए आप हमसे contact कर सकते हैं धन्यबाद झाले बच्चों कर सकते हैं